नमस्कार आप देख रहें शुप 24 News और मैं हूँ आपके साथ हर्शिता कहते हैं चहरे में चमक हो तो दुनिया आपको ही देखती है ऐसे में चहरे आपकी बॉडी का एहम पार्ट होता है जो आपको लोगों के बीच में पॉपुलर बनाता है चहरे की चमक के लिए उप्तन बहुत ही कारेगर है उप्तन आज से नहीं बलकि काफी पुरानी समय से चलता आ रहा है उप्तन खुबसूरती बढ़ाता है, रंगत निखारता है और इसके इस्तमाल से आपकी त्यचा और भी निखरती है गरेलू और नैचरल चीजों से बनने वाला उप्तन से ही किसी तरह के साइड इफेक्ट या एलर्जी का डर नहीं होता रोजाना उप्तन के इस्तमाल से इसकी ना सिर्फ हैल्दी और ग्लोइंग नजर आती है बलकि लंबे वक्त तक जवा भी बनी रहती है बलकि लंबे वक्त तक चहरा जवा भी बना रहता है आज हम आपको गरेलू उप्तन बनाने का आसान तरीका बताते हैं आप आधा चमच मेदा, आधा चमच प्ली स्रीन, दो चमच ताजा गुलाब की पत्तियां और एग चमच गुलाब जल और एग चमच दूद लेकर सबको मिलाएं और उसका एक पेस्ट बना लें और अपने चहरे पर लगा के छोड़ दें फिर दस से पंदर मिट बाद इसे दो लें स्वास्तों सौंदर से चुड़ी एहम कबरों को देखने के लिए बने रहे ये शोप्रेटिपूर न्यूस के साथ मवश्कार मैंने नो